हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग और वेलकम बैक टू मैं न्यू वीडियो आज सुबह जब मैं सो कर उठी उठकर सबसे पहले मैंने अपने घर को सरी आया जो कि बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था क्योंकि कल रात में मैं गई थी गुमने के लिए जिस वह से आज सुबह मुझे बहुत ज़्यादा काम करना पड़ गया मेरा घर काफी गंदा हो चुका था फिर सबसे पहने मैंने लगाया जाड़ू फिर से वही बहुत ज़्यादा गंदगी निकली मेरे घर से क्योंकि मेरे घर पे बच्चे खेलते रहते हैं फिर मैंने लगाया पोच्छा और पोच्छा लगाने में मुझे बहुत मज़ा आता है देखो पोच्छा लगाते लगाते मेरी हालत खरात कभी नहीं होती है पोच्छा लगाने के बाद सबसे पहले मनाया मैंने खाना आज खाने में बना था आलू और बिंडी की सब्ची जो क मैं गई बाहर, बाहर मैंने देखा काफी अच्छे अच्छे फूल के कलिया आई थी मेरे पेड़े पे लेकिन बस मेरे पेड़े पे कलिया ही दिखती है, फूल पता नहीं कौन तोड़ कर ले जाता है ये कली बहुत सारा है, मुझे बहुत ही पसंद है, फूल पेड़ पोधे, मुझे नेचर बहुत पसंद है कितनी सारी कली खिली थी आज सुबह सुबह मेरे घर के बाहर मतलब देखो मुझे बहुत पसंद है, फूल पेड़ पोधे इसके बाद मैं गई दुकान, दुकान जाते साइमे मेरे साथ परी भी जा रही थी लेकिन उड़कर नहीं, अपने पैरों से चल कर चल रही थी फिर चलते चलते हम पहुँचे दुकान, ये हमारे घर के सबसे सामने वाला दुकान देखो यहां पे सभी खाने पेने की चीज़े आपको मिल जाएंगी फिर मैंने लिब चॉकलेट क्रीम वाली बिस्किट बिस्किट लेकर मैं गई घर और मेरे साथ परी भी थी लेकिन ये चल के जा रही थी उड़त नहीं पाती है ये परी काफी ज़्यादा तेज धूपती बाहर मुझे लगने लगी बहुत ज़्यादा गर्मी फिर मैं जल्दी जल्दी चलते गई और फिर मैंने चहड़ा अपने घर के सीड़ी गर्मियों में हालत कराब हो जाती है सीड़िया चड़ने में फिर पहुची मैं घर घर आकर मुझे बहुत ही सुकून मिलता है फिर मैंने खाई बिस्किट और मैं बिस्किट खाती हूँ पानी के साथ दूद के साथ भी नहीं चाई के साथ भी नहीं मुझे पानी के साथ खाना पसंद है फिर बिस्किट खाने के बाद मैंने किया लंच क्योंकि आज मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया तो डायट मैंने लंच ही कर लिया आज था खाने में चावल डाल आलू बिंडी की सबजी फिर मैंने खाया और खाने के बाद मैं हुई रेडी क्युकि मुझे जाना था पारलर अपने आईब्रोज को सेड़ करवाने के लिए और मेरे साथ थी परी और मेरे नीवर्स देखो और ये में आईबरो बनवाने के बाद देखो मेरी प्सलेस कर ना जादा चेंज हो गया फिर मैंने खाया आइस क्रीम और आइस क्रीम में मुझे चॉकलेट फ्लेवर जादा पसंद है यह बहुत पसंद है जाए सरदी हो गर्मी हो या ठंडी हो कुछ भी हो फिर मैं गई वापस से मार्केट क्योंकि मुझे टेलर के सोफ पे जाना था मतलब मुझे नहीं मेरे नेवर को जाना था टेलर में उन्हें कुछ कपड़े सिलने को दिये हुए थे तो पेंगल वहां और देखो काफी अच्छी दूप निकली थी गर्मी भी आज बहुत ज्यादा हो रही थी फिर मैंने टेलर से लिए कपड़े कपड़े लेने के बाद मैं वापस आई घर घर आने के अपना सारा काम खत्म और खत्म करने के बाद में फिर से रेडी क्योंकि मुझे जाना था दुकान कुछ खाने के लिए अपनी फ्रेंट के साथ तो यह मैं जैली दुकान वहां जाकर ने कुछ खाया और आद चांद का फी अच्छा निकला हुआ था आसमान में काफी खुब फिर मैं गयी डान्डिया देखने के लिए जोकित सब नोगों ने बहुत अच्छे से डांडिया पीरश्रफॉर्म किया था सब काफी अच्छे से रिडी भी हुए थे मुझे डान्डिया करना नहीं आता है तो मैंने नहीं किया लेकिन बाकी लोगों ने किया पिर वहाँ से आने के बाद मैं काफी ज़्यादा थक गई थी, मुझे बहुत नीम भी आ रहे थी, फिर मैंने सबसे पहले खाया खाना, और खाना खाने के बाद मैं चुपचाथ से सोने चली गई, बाई बाई, थैंक्स पर वोचिंग मैं वीडियो, डॉन्ट फरगेट तो ल